आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज इस बीच असम में डिब्रुगड के सोहम मौल सिनिमा हॉल में चल रहे केरला स्टोरी फिल्म को लगातार 15 शो में लगबख 10,000 चात्र चात्राओं को संगठन की करफ से दिखाया गया देखिए रिपोर्ट उप्री असम के डिब्रुगड में दा केरला स्टोरी सिनिमा को बजरंग दल और विश्व हिंदू परिशत के कार्य करताओं ने चात्रे चात्राओं को मुप्त में दिखाया दा केरला स्टोरी फिल्म में लब जहाद के चलते विसेश कर लड़कियों के जीवन बरबाद होते दिखाये जाने के चलते बजरंग दल और विश्व हिंदू परिशत चात्राओं को रूबरू कराने का प्रियास कर रही है डिब्रुगर के सोहम मौल के सिनिमा हॉल में चल रहे दा केरला स्टोरी फिल्म को लगातार पंदरा सो में लगबग 10,000 सात्राओं को संगठन के चरप से मुफ्त में दिखाया गया है दोनों संगठों ने मिलकर बच्चों में जागरुटा लाने का प्रियास को लेकर इस फिल्म को दिखा कर लग जहाद से लड़कियों को दूर रखने का प्रियास है संक्य संयोजक राजकुमार मित्तल के अनुसार इस फिल्म का लड़कियों को दिखाने का उदेश्य धर्मांतरन को रोकने का एक प्रियास है धिब्रुगर से अरुन कुमार जेन के साथ कैमरा परस्टन मुन्ना घटवार की रिपोर्ट विश्व हिंदू परिशद बजरंग दल जो केरला स्टोरी है उसको दिखाने का कारिक्रम पंद्रहवा सो अभी चल रहा है आज के दिन और आज के दिन ही हम लोग समापन कर रहे हैं इतना पढ़िया ब्यवस्ता राजकुमार मेत्तल ली और उन्होंने किया कि सभी को फिरी में दिखाने के लिए यह केरला स्टोरी एक फिल्म नहीं यह सच कहानी पे अधारित है सत्यता पे अधारित है अगर जितने भी लोग हैं इस कहानी को देखेंगे और रियलाइज करे तो देश के विविन्न विविन्न भागों में इस तरह की घटनाएं हो रही है और यह फिल्म देखके उनके अंदर एक जागुरुकता आना चाहिए कि किस तरह से हमें अपने आपको सुरक्षित रखना है और अगल बगल आसपास लोगों को इस लब जहाद जैसे सड़ियन बच्चिये बच्चे बच्चियां देखकर अपने आपको स्ट्रोंग बनाएं और समझे कि क्या विविन विविन्न भागों में किस तरह की कूरित या सड़ियंत्र कारी सड़ियंत्र चल रहे हैं उसको रोकने के लिए हम लोग एक कदम उठाए हैं देश और दुन्या की त आगने district बच्चियो हैं ँन्ह下次 कि कुछ पर दिचक्व स्टाल रहे हैं था हैं आगने बा मैं की तर दुन्त्र कि आए हैं तूसमी हैं आगी हैं आगने इहा हैं घसके।